एक स्टॉक जिस पर आज कोई भी प्रेशर नहीं आया है, थ्रू द डे अच्छी मूव है, सुबह अच्छा खुला उसके बाद थ्रू द डे इसने गेन ही दिखाई है, डेज हाई पर अभी भी ट्रेड कर रहा है। ABB India अच्छी खासी मूव ABB India पर आती हुई दिख रही है, फोर्टी नाइन फिफ्टी के लेवल को होल्ड कर रहा है इस समय। बाजार की चॉपीनेस में भी इस पर कोई इंपैक्ट नहीं आया है। कुशल है हमारे साथ तैयार बताने के लिए कि ABB India की इतनी बड़ी मूव की वजह क्या है। कुशल बताइए।
बिल्कुल दीप, आप देखिए यहाँ पर मैं देख रहा था कि highest intraday percentage gains ABB India में किस स्तर पे पहुँचते हुए दिखे हैं आज के दिन में, और 5 मई 2022 के बाद ये हाईएस्ट इंट्राडे परसेंटेज गेन्स होते हुए दिख रहे हैं। तो ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि एक हिसाब से दो साल बाद के हाईएस्ट परसेंटेज इंट्राडे गेन्स यहाँ पर क्लॉक इन होते हुए नजर आ रहे हैं। रीजन बीइंग, एक तो नंबर्स जो इनके आए थे वो स्ट्रीट को पसंद आए थे नतीजों के लिहाज से, खासकर मार्जिन्स पर। ऑपरेशनली कंपनी ने बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन किया है, मुनाफे के पर्सपेक्टिव से भी कंपनी का अच्छा प्रदर्शन रहा है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली आप देखिए तो यहाँ पर जिस तरह से पाँच वर्षों में जो सभी चौथी तिमाहियों के इन्होंने नंबर्स डिक्लेयर किए हैं, कंपनी कैलेंडर ईयर फॉलो करती है, तो दो हज़ार तेईस का जो चौथी तिमाही का इन्होंने नतीजा अभी घोषित किया है वो क्यू फोर पिछले पाँच वर्षों में सबसे हाईएस्ट क्यू फोर आय के लिहाज से होता हुआ दिखा है। इनफैक्ट कैलेंडर ईयर 23 भी आप देखिए ईयरली बेसिस पर भी कंपनी ने बढ़िया दस हजार चार सौ सैंतालीस करोड़ रुपए की रिकॉर्ड आय सालाना आधार पर घोषित की है और साथ साथ कंपनी की जो ईयरली ऑर्डर बुक है वो भी 2023 में 12,319 करोड़ पर एक नया रिकॉर्ड बनता हुआ दिखा है। तो काफी सारे रिकॉर्ड्स अगर आप सालाना बेसिस पर भी देखेंगे तो यहाँ पर हुआ है। और तिमाही आधार पर तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि आय के फ्रंट पर कंपनी ने बहुत ही बेस्ट एवर, इनफैक्ट पिछले पाँच वर्षों की जो चौथी तिमाही है उसमें बेस्ट आय घोषित की है। इनफैक्ट 21 परसेंट का रिकॉर्ड रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड भी यहाँ पर इन्होंने घोषित किया है। और अगर आप मार्जिन्स और स्ट्रेटेजिक मिक्स पर फोकस करें कंपनी का, उस पर कंपनी ने बढ़िया प्रदर्शन करते हुए मार्जिन्स जो है 15 परसेंट के इस बारी क्लॉक इन किए हैं। यही नहीं, कैलेंडर ईयर 2022 की तुलना में जो कैश बैलेंस है उसमें भी 31 परसेंट की बढ़त इस साल हमें देखने को मिल रही है। और कंपनी का ये जो मजबूत कैश बैलेंस है इससे आगे चलकर फर्दर और कैपेक्स में और अन्य जो एक्विजिशंस है उसमें भी ABB India को बड़ा फायदा देखने को मिल सकता है। एंड ऑर्डर बुक तो हम देख ही रहे हैं कि जो कैपिटल गुड स्पेस की कंपनियां हैं वहां पर किस तरह का ऑर्डर बुक बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो ऑर्डर इनफ्लो वाई वाई बेसिस पर भी देखेंगे तो 35 परसेंट की ग्रोथ वहां पर भी देखने को मिली है। तो नतीजे तो बढ़िया थे, ठीक ठाक थे क्या कहूंगा, बट ऑफ कोर्स जिस तरह से कंपनी की कमेंट्री आती हुई दिखी है, जो नए रिकॉर्ड्स बनते हुए दिखे हैं अलग अलग लेवल्स पे, उस चीज को ध्यान में रखते हुए निवेशकों को आज ये काउंटर पसंद आया है।
ओके, तो ABB India एक तो नतीजे पर एक रिएक्शन ज़रूर है वाई वाई नतीजों का, ऑर्डर बुक है और आगे की जो कमेंट्री है, तीनों फैक्टर्स इसकी वजह से आज ये स्टॉक ऊपर भी है। कॉन कॉल भी साढ़े ग्यारह बजे हुई थी, उसके बाद बाजार में थोड़ा और जोश भी आया इस काउंटर पर। आ, Sunny sir, ABB India view रखते हैं इस पर? नतीजों के बाद एक बहुत बड़ी मूव आ रही है सर इसमें।
या दीपांशु, डेफिनेटली बहुत शानदार नतीजे कंपनी ने पेश किए हैं। जिस तरह से अभी डिस्कस भी किया जा रहा था, रिकॉर्ड क्वार्टर रहा है, ऑर्डर बैकलॉग भी काफी अच्छा है। आई थिंक 8,000 करोड़ के आसपास का ऑर्डर बैकलॉग है कंपनी में, तो एक रिकॉर्ड क्वार्टर रहा है। और at the same time ABB का जो प्ले है, इनडायरेक्टली इसका इलेक्ट्रिफिकेशन स्टोरी का प्ले है इंडिया में, जिस तरह से रिन्यूएबल एनर्जी का जो टारगेट है 500 गीगावाट का, उसमें एक अहम भूमिका एबीबी की रहेगी और उसी के चलते मुझे लगता है कि आज ये स्ट्रीट एक एक्साइटमेंट दिखा रहा है। बट थोड़ा सा मैं निराश करना चाहूंगा, ऑन वैल्यूएशन फ्रंट काफी महंगा चल रहा है, मतलब seven to seventy to eighty time price to earning multiple पे है। तो अगर कोई नया मनी किसी को फ्रेश कैपिटल डिप्लॉय करना है तो मेरी राय रहेगी कि थोड़ा वेट कर लीजिए। आज रिजल्ट के चलते एक्साइटमेंट है, जब कूल ऑफ होगा उस वक्त में भी बाय ऑन डिप की रणनीति इसमें अपना सकते हैं। आज एक्साइट होके स्टॉक ऊपर के भाव में लेकर के आई थिंक रिटर्न बनना थोड़ा मुश्किल होगा, तो लेट लेट स्टॉक को थोड़ा सेटल होने दीजिए, कूल ऑफ होने दीजिए। मैं भी अगले चार पांच दिनों बाद में भी बाय ऑन डिप की रणनीति इसमें अपना सकते हैं।